नमस्कार खब्रे हिमाचल की में आपका स्वागत है और मैं हूँ आपके साथ अकांग्श मिश्वरा आई आगास करते हैं हिमाचल के एहम खब्रों का हिमाचल प्रदेश के शिक्षाओं और रन्य विभागों में अब बंपर भरतिया होंगी मुखे मंत्री सुखविंदर सिंग सुख्कू की अध्यक्षता में बुद्वार को शिम्रा में हुई हिमाचल काबिनेट की बैठक में शिक्षकों के 5291 पदों को भरने की मन्जूरी मिली है कैबिनेट के फैसलों की जानकावी देते हुए उद्योग मंत्री हरश्वदन चौहान ने कहा कि जनजातिये दुर्गम शेत्रों में खाली पड़े शिक्षकों के पद भरे जाएंगे प्रावेंबिक शिक्षा विभाग के तहट TGT कला के 1070, Non-Medical 706, Medical 430, शास्त्वी 494, जेबीटी के 2521 पद भरे जाएंगे इसके अलावा कोरोना के दौरान नुकसान जेलने वाले ट्रांस्पोर्टरों को रोड टाक्स में एक मुष्ट छूट दी जाएगे भागवानी मंत्वी जगत नेगी आस्ट्रेलिया दौरे से लोटाए हैं मीडिया से बादचीत में जगत नेगी ने बताया कि ऑस्ट्रेलिया से बागवानी के शेत्व में नई चीजे देखी है उनको हिमाचल में लागु करने के लिए कदम उठाए जाएंगे नेगी ने कहा कि इस बार सेब सीजन के लिए कुछ नए कदम उठाए जा रहे हैं अब हिमाचल में सेब और अन्य फल वजन के हिसाब से खरीदा जाएगा हिमाचल में भांग की खेती को और शदिये गुड़ो और उद्योग के लिए उपियोग में लाने के लिए वैद करने की बात चल रही है जिसके अध्याइन के लिए हिमाचल से उनकी अगवाई में पाच सदस्य टीम उत्राखंड और मद्यप्रदेश में जा रहे हैं इससे हिमाचल को कितना फाइदा होगा काफ बहुत सारे हमारे मेरे सेवान है उसमें मेंबर्स है हमारे जो है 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 जानकारी लेंगे के भी कितना इसका जो है इकनोमी जो है इससे स्टेट को हो सकता है क्योंकि हमाचल में बहुत सारे हमारे डिस्टिक्ट्स हैं जहां पर बांग जो है जो है वाइल्ड में भी इसका पैदावार है और जो मेडिकल वैल्यू है उसके लिए जो है आपको कंट्रोल एटमोस्पेर में जैसे पॉलिए होसी में करना है तो यह सारा स्टेडिक करके हम गौर्मेंट को जल्द रिपोर्ट सौपेंगे कि इसका फैदा अगर हो रहा है तो इसको जो है हमाचल में भी जो है किया जाए क्योंकि केंदर का जो कानून है उसमें बांग के लिए जो है स्टेट को जो है पावर दिया हुआ है स्टेट चाहे हमाचल प्रदेश कॉंगरेस के मोख्य प्रवक्ता प्रेम कॉशल ने धरमशाला में प्रसवार्ता में कांगडा संसद्य शेत्र के संसत का नाम लिए बिना कहा कि आसू बहा कर जुस नेता ने टिकट लिया चुनाव जीते विधायक बने फिर मंत्वी पद मिला बाद में उ मिल्पुर संसद्य शेत्र के संसद अनुराःक ठाकुर ने सी उछाव साल तक संसद्य शेत्र की जंता को भूल गये अब चुनाव सामने देखकर दोरों संसद चिनतत होकर जंता के बीच दिखने लगे हैं साथियू नों ने कहा कि बीजेपी नेता पिछले पाच साल गांधी परविवार की आलोशना करते रहे और मोधी चालिसा का गुडगान करते रहे लेकिन हिमाचल के बाद करनाटक चुनाव नतीजों ने बीजेपी की कतनी और करनी के अंतर को सपष्ट कर दिया एक तो मेरा इशू है हिमाचल में जो आर्थिक स्थिती है पिछली सरकार ने जो आर्थिक बधाली हिमाचल प्रदेश की है और जो जिस आर्थिक हालात में हिमाचल प्रदेश को छोड़ा है उसके उपर मैंने चर्चा की है और मेरे इसमें विश्य ये था कि किसी भी पिछली जो डवल इंजिन सरकार थी जैराम जी की सरकार थी केंदर की सरकार थी दोनों सरकारों ने हीमाचल परदेश में आमदनी बढ़ाने के बड़े असान तरीके जिसमें पेटरूल के उपर टेक्स लगा दो डीजल के उपर टेक्स बढ़ा दो खाने की चीज़ें के उपर टेक्स बढ़ा दो और कोई ऐसी चीज़ बची नी दवाईयों समित जिसके उपर जो है वो टेक्स बढ़ा के धन जुटाने का काम पिछली स्रकारों नहीं किया लेकिन किसी भी सरकार ना यह नहीं सोचा जो पीछे ना केंदर की ना परदेश की कि लोगों के उपर बोचछ डाले विना हम परदेश में जो धन है उस को कैसे जुटा सकते हैं देश की आर्थिक सिती जो है, उसको कैसे मजबूत किया जा सकता है, मुख्या मंत्री ठाकुर सुकविंदर सिंग सुकुजी ने सता में आने के बाद कॉंगर्स पार्टी की सरकार ने इस विशे के उपर विचार किया और वाटर सेस जो हमारे पावर प्रोजेक्ट्स हैं, उनके उपर लगाने का निर्ने लिया है, जिस से लगभग 4,000 करोडर में आमदन होने की उमीद है, लेकिन ये विधानसावा में भी पास हो गया, गुवर्नल मोहदे ने इसके उपर मोहदे लिए हमाचल प्रदेश के शिमला तयबजावी यूनियन ने C2 के बैनर तले महापौर सुरेंद्र चोहान को ग्यापन सौपा है, यूनियन का कहना है कि तयबजावियों को बसाने के लिए अरजीविका भवन बनाया गया है, लेकिन उसमें तयबजावियों के अलावा भी अन्ये लोगों को दुकाने दी लेकिन वहाँ पर अन्ये लोगों को भी दुकाने अलोट कर दी गई है, महापौर को ग्यापन देकर इस पर कारवाई करने की मांग की गई है, महापौर ने इस पर सकारात्मक्ता के साथ जल्द हल करने का आश्वासन दिया है सबसे पहले तो हमने शुब कामना हैं दी है क्योंकि अभी नहींने महापौर बने हैं सुरेंदर चौहां जी और एक ग्यापन भी हमने सौंपा है त्याप जारी की मांगो को लेकर और हमने ये रिक्वेस्ट की एंसे कि टाउन वेंडिंग कमिटी जो की दोहजार चौदा में देश के अंदर मानिया सुप्रीम कोड के दिशा निर्देशा नुसार के अंदर सरकार ने मार्च दोहजार चौदा में कानून बनाया था रेड़ी फड़ी तयाब जारी को लेक रेगा बलकि उनको बसाया जाएगा उनके लिए जो है बैंडिंग जौन बनाए जाएंगे उनके लिए प्रीफैरिकर्टिड स्टुक्टर्ज बना जाएंगे उनको एड़ेस्ट किया जाएगा तो जो हम देख रहे हैं वर्तमान में कि बहुत सारे रेड़ी फड़ी नुसार उनको भी तंग किया जाता है शिमला शेर के अंदर जबकि कानून इस बात को स्पष्ट करता है कि उनको उजाड़ा नहीं जा सकता है और हम ये भी देख रहे हैं कि उसी कानून के इर्द गिर्द बाद में जब ततकाली नगर निगम जो थी उसने एक आजीवी का हिमाचल प्रदेश के उप मुक्यमंत्री मुकेश अगनी होत्वी का बीते दिनों डलहौजी विधानसवा शेत्व का दौरा पूरी तरह फ्लॉप रहा है ये बात डलहौजी के विधायक डिस ठाकुर ने सुंडला में आयोजित प्रेस वारता में कही उन्होंने कहा कि दौ पूर विधायक ते मुक्यमंत्री के मंच पर कोई भी डिमांड नहीं रखती जिससे की शेत्र की जनता को लाब पहुचता मुक्यमंत्री जी का द्रजी कंसिर्शी का भी पीछे दोरा हुआ वो पूरी तरह फ्लॉप रहा जो अन्होंने दुगाटन और सिला नियास किये वो पूर में जैराम्ज की सिरकार ने उसके धनाती सब्वित की थी जो सुलूनी की बड़ी पेजली उजना का दुगाटन वगाटन वगा च्छतालिस क्रोड़ पे इसकी सविक्रिति जैराम्ज सरकार ने दी थी और लोग अपने आपको ठगा सा मैसूस कर रहे हैं जो कॉंग्रेस की पूर में बधाई कर रही हैं उन्होंने इस विधानसावा क्षेतर के लिए कोई नहीं मांग नहीं उपमुख्य मंत्री के समक्स रखी जो उन्होंने दस लाग के आईडिये दिये दे युवाउं साथि के लिए वो कोई भी आईडिया एक भी आईडिया उस कारेक्रम में कहीं नजर नहीं आया क्योंकि प्रेटन की दुष्टी से हमारा सुलूनी का एरिया काफी विक्षत हो सकता है ड्रोजी प्रेटन नगरी है तो युवाउं को रोजगार के सादन भी मिल सकते थे और दूसर का जो हमारी सरकार का टाइम में दर्जन और संस्तान ड्रोजी कंसरेंसी में डी नोटिफाइव किये हैं तो जनता की कोई भी मांग को उस स्टेज पे नहीं रखा गया लोगरमान विभाग मंतरी का दोरा ड्रोजी कंसरेंसी का आगया है जिसमें वह एक रेश्टों उसका उ जजवहे राजस्तरिये नाटी उत्सव में रंगवंच के जरिये कलाकार अपनी प्रतिभा का लोहा मनवाएंगे अभी तक शिमला और कुलू सहित अन्य जिलों में ही इस तरह के आयोजन होते थे लेकिन ये सवभाग इस बार बिलासपूर को मिला है भाशा और संस्कृती विभाग बिलासपूर के सौजन्य से 23 से लेकर 27 माई तक बहु उत्देश्य सांस्कृतिक परिसर में ये नाटी उत्सव सजेगा जिसमें प्रदेश भर के जिलों से कलाकार अपनी जिलों से संबंधित फोक और मॉडन थेटर के तहट नाटक पेश कर जंता का मनुरंजन कर हर दिन नाटे मंचन दो घंटे की अवधी का होगा नाटी उत्सव के भव या आयोजन को लेकर विभाग ने तयावियां शुरू करती है एग गयाल प्रक्तर से के तैटे जो हो रहा है एक अब अब्री खुशी हो रही है यह उप और इसमें जो है पांच दिन ये चलेगा और इसमें दोनों फोक थेटर भी चलेगा और modern theater भी हर दिन चलेगा एक गंटा folk theater चलेगा और एक गंटा modern theater चलेगा जिसमें हमारे प्रदेश के विबिन district से हमारे 10 अलग-अलग districts से जो है जो कलाकार है यहां आएंगे और अपनी जो है प्रस्तुती देंगे इसमें हमारे जो प्रस्तुत हैं जैसे हर नात्रा है बर्मोर का, pouring folk के नौर का, सेंटू आपका, सिर्मोर का यह तो बेन अट्रैक्शन रहेंगी कि जो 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 अलड़ी प्रस्त हैं और जिनको देखने लोग दूर दूर से आते हैं तो मेरी यहां सभी कलाप्रेम्यू से और सभी पेरेंट्स से बच्चों से अपील है क्योंकि आजकल हमारे जो है डिजिकल जमाना हो गया है, सारा कुछ हम फोन पर देखते हैं और अपना टाइम या तो टीवी या तो मॉबाइल या तो नेटफलिक्स या यूट्यूब पर हम वजीद करते हैं तो हम इस फोक थेटर और थेटर से नॉर्मली जंगल थेटर से भी हम दूर होते जा रहे हैं तो यह हमारे पास बिलासपुर के लोगों के पास एक अच्छा मोका है, कि वो अपने बच्चों को के साथ आए, फैमिली के साथ आए और यह हमारा थेटर देखे, पास दिन का कारिक्रम होगा, बड़ा अच्छा कारिक्रम होगा, बड़े अच्छे से और्गनाइजम कर रहे हैं हिमाचल प्रदेश के नालागड पुलिस ने अवैद खनन करने वालों के खिलाब सकत होती नज़र आ रही है, पुलिस को लगातार शिकायते मिल रही थी, कि नालागड शेत्र में अवैद खनन लगातार बढ़ रहा है, जिसके चलते पुलिस ने अलग-अलग तीमें पुलिस नालागड फिरोज खान ने जानकारी देते हुए बताया, कि पुलिस को लगातार शिकायते मिल रही थी, कि नालागड शेत्र में लगातार अवैद खनन हो रहा है, जिसके तहट पुलिस ने टीम का गठन किया, जिसके चलते दबोटा नदी, अंदरोला नदी में दबिश दी, जहां से उन्होंने चार जेसिबी और दो टीपर हिरासत मिल रहे हैं, जिन पर माइनिंग एक्ट में करवाई की जा रही है। जिसके टीम काम किया और हमने चार जेसिवी कुछ टीपर को पकड़ के लाया और माइनिंग एक्ट में जो बनता है उस पर कारवाई की बिलकुल यह बात तो सही है, यहां पर अच्छी हिंसान है, उसे इस बार इस बार इस बार इस साफ की कमी है और उन्होंने इंशोर किया कि चोरिये ना हो, उसके लिए स्पेशली रात को बारा से लेकि चार जोजे के बीच में जाजा में डर था कि चोरिये हो सकती है, हमने इमामें पेट्रोलिक बढ़ाई है, तो हम काम करें और स्टाफ की रही बात हो। सूचना और प्रद्योगिकी के इस तौर में बेशक कुछ लोग चांद और मंगल ग्रह पर घर बनाने का सपना देख रहे हों, लेकिन दुनिया में कुछ लोग ऐसे भी हैं, जो अपने देश में ही दो गज जमीन और सिर पर छट के लिए भी मोहताज हैं। से ग्रेटर सर्मॉर के पहाडी शेत्रों के छे मा के प्रवास पर पहुँच चुके हैं। सब्सक्राइब करनी पढ़ती हैं। सब्सक्राइब करनी पढ़ती हैं। और वहां पर जो है हमारे जो है हर बोट कारड है तार कारड बगएरा रासन कारड बगएरा हर चीज़ें जो है हमारे को वहां पर रहे हैं और हम हमाचल परदेश सरकार से एक ही मांग रिखते हैं, कि हम को कहीं ऐसी जगा दी जाए, कि हम भी अपने बच्चों को अच्छी तरह से तालिम दे सके हैं, और हमारे जो हैं, जब हम रस्ते में चलते हैं, हमारे लिए बहुत परिशानी होती हैं, रहने के लिए तरपाल नहीं हैं, कहीं अगर दूप आ जाए, तो उसके लिए शावा नहीं हैं, और कहीं भी रस्ते में, पानी हमारे पसु पालन को भी नहीं मिलता है, हम एक मांग कर रहे हैं, केंदर सरकार से भी, और हिमाचल सरकार से भी, हमको रहने के लिए सब गुम्तू गुजरों के लिए कि हमारे को कहीना कहीं ऐसी जगा दी जाए कि हमारा पशुबालन भी अच्छा हो जाए और हमारा रहना भी अच्छा हो जाए और हमारे बच्चों को शिक्षा और तालिम भी अच्छी मिल जाए हम यही मांगता है हमारे को काई बठा दे बड़ी हम अपने बच्चों को पढ़ाई और अकसर आपने देखा होगा कि नाचते खेलते हस्ते कूटते लोगों की जान चली जाती है इससे पहले की कोई कुछ समझ पाए मौत हो जाती है अचानक से हाट अटाक के ऐसे मामले लगातार सामने आ रहे हैं हिमाचल प्रदेश में भी ऐसा ही एक मामला सामने आया है पूर जाने वाली घटना सामने आई है जिसे देखकर लोगों की व्योंटे खड़े हो रहे हैं सर्मौर जिले के पावता साहिब के अबोया में एक शादी समारों में नाचते नाचते युवक की मौत हो गई युवक एकदम धडाम से नीचे गिरा मौके पर मौजूद लोगों न की दम तोड़ दिया था वक्त हो गया एक छोटे से ब्रेक का हाजब होंगे ब्रेक के बात एक बर फिर हाजबें ब्रेक के बाद बढ़ते हैं कुछ रास्टे खबरों की ओर 36 गण में हुए शराब घुटाले को लेकर भारतिय जनता पार्टी ने शराब घुटाले का पोस्टर विमोचन किया है बता दे कि अब भारतिय जनता युवा मोर्चा शराब घुटाले को लेकर प्रदेश के 800 शराब दुकानों में पोस्टर चस्पा करेगी इसके साथ महिला मोर्चा शराब घुटाले को लेकर प्रदर्शन करेगी प्रदेश अध्यक्ष अरुन साव ने कहा कि शराब बंदी का वादा करके कॉंग्रेस ने सरकार बनाई चार साल चुप रहे, कमेटी बनाई खाना पूर्ती का काम हुआ और अब शराब बंदी से मुकर गए बीजेपी के प्रदेश कार्याले में शराब बंदी को लेकर प्रदेश प्रभारी ओम माथुर, सहर प्रभारी नितिन नबीन, प्रदेश अध्यक्ष अरुन साव, नेता प्रतिपक्ष नारायन चंदेर ने पोस्टर विमोचित किया इस अफसर पर पूर्व मंत्री बिजमोहन अगरवाल, महामंत्री ओपी चौधरी, पूर्व मंत्री केदार कश्यप मौजूद वो है करोना कार में भी राज्य की सरकार ने कानरेश की सरकार ने किस प्रकार से सराब की सप्लाई की आप सब को पता है हर्याना की फतेहबाद के भूना इलाके के टोहाना रोड पर इस्थित, स्क्राब की दुकान के मालिक पर युफको ने लाठी डंडो से हमला कर दिया जहां दुकान के अंदर घुसकर मारपीट की गई, जहां मारपीट की लाइब वीडियो CCTV में कैद हो गई दुकान के मारिक पुने को भूना इलाके के नागरेक अस्पतार में भरती करवाया गया तो वहीं दुकानदार के सिर पर चोटे भी आई है कुछ दिन पहले पीडित की स्क्राब की दुकान पर वाशिंग मशीन बेशने के लिए युवक आये थे दुकानदार ने मशीन लेने से मना कर दिया इसी रंजिश के चलते करीब आधा दरजन युफको ने दुकान मालिक पर लाठी डंडों से हमला बोल दिया तो वहीं पीडित के द्वारा पुलिस को मामले की शिकायत दे दी गई है हर्याना की अंबाला में तंबाकू कंट्रोल प्रोग्राम के तहत स्वास्त विभाग द्वारा शैक्षिडिक संस्थानों के सो गच के घेरे के भीतर तंबाकू उतपात बेशना प्रस्तुत करना और संस्थान के बहार अधिनियम अनुसार चेतावनी बोड ना लगे होने को लेकर कारवाई की गई स्वास्त विभाग की टीम में चिकित्सा अधिकारी के साथ सदर थाना पुलिस ने इस कारवाई को अंजाम दिया स्वास्त विभाग ने दो दुकानों पर चेकिंग की और एक युवक दुकान के अंदर धूम विपान करता पाया गया कोटपा आक्ट 2003 के सेशन A और 6 B के तहत कारवाई की गई और इस कारवाई में कैंट के कई सारवजनिक स्थानों पर भी जाच की गई स्कूलों के आस पास तुमा को बेचे जाते हैं उनके चापा लदान मारना है हमके और उनको इस्ट्रक्शन देगा नहीं है कि यह यह यहां पर तुमा को बेचना बंद करें क्योंकि यह सेमों साथ के हमारे ओडर है उन्होंने लेटर में मिलको मार्क किया था हमारे नौडर लॉक्सर डॉक्टर संजीव शब में इनका पोर्ट अगरेस था वह आज नहीं जा पए मैं गया था और मेरे साथ मिस्टर जतिन हैं और मिस्टर अशोग हैं कि हम टीम लेकी गए थे थाना सदर से हम पुलिस की टीम भी आई थी हम सभी गए थे हमने तहीं सार लोगों को वार्निंग निए उनके ऑफिसर जो मिस्टर अजीद हैं उनको बोल कर आए कि किसी तरह कोई केस हो हमें बताएं और हम इसको बिल्कुल करना चाहते हैं यहां पर ऐसे संस्थान पर कोई सिगर्ट जुडी ना पिये और लोग स्वस्त्र है इस बुलिटन में फिल झाल